नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्तों पस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सिवा में कुछ एक महतोपूर्ण जानकारियों को लेकर के जहां दोस्तों रात को पानी में बादाम को भिंगो कर अगर आप सुबह खाते हैं तो इसके फायदे जानकर चौक जाएंगे आप जहां दोस्तों आज का हमारा यहीं टोपिक है कि रात को बादाम को पानी में भींगो दिजिए और फिर खाईए और इसके फायदों के बारे में आज हम सभी जानते हैं दोस्तों शरीर की खोई हुई शक्ति पाने के लिए बादाम की गिरी को दूध में उबाल कर पीना लापकारी रहता है दोस्तों जो बच्चे अभी बोलना सीख रहे हों और आप उनकी इस देरी से चिंतित हों तो भी मक्षन के साथ रात को भींगी और छीली हुई गिरी खिलाएं बोलने लगेंगे वो कमर दर्द जैसे रोगों का अच्छा उपचार है बादाम का सेवन दोस्तों अगर आप कमर दर्द से जूज रहे हैं तो आपके लिए बादाम रामबान की तरह काम करेगा दोस्तों महिलाओं के प्रसूता होने पर उन्हें किसी न किसी रूप में बादाम देना कमजोरी धूर करेगा दोस्तों दातों की रक्षा के लिए बादाम के छिलकों को जला कर मनजन तैयार करें और प्रती दिन प्रयोग करें आपको लाव होगा दोस्तों यदि सुनने की शक्ति कम होने का भाय हो तो बादाम रोगन की एक एक बूंद प्रती दिन कान में डालें लाव होगा दोस्तों औरतों को सफेद पाने लिकूरिया बीमारी हो जाने पर बादाम की गिरियां रात भर भिंगोएं प्राता खिला दें यानि की सुबह सुबह खिला दें दोस्तों लाव होगा सिर की खुशकी मिटाने के लिए सिर पर बादाम रोगन की मालिश करें आपको लाव होगा बादाम के वैल से अगर आप मालिश करते हैं तो बाल न जड़े इसकी लिए भी सिर पर बादाम रोगन की मालिश कर सकते हैं आप दोस्तों दिमागी काम करने वालों को 5-7 बादाम प खाने से पुर्व कुछ घंटे पानी में भिंगो कर रखें छील कर खाएं अथ्वा छील के सहीर फिर पीस कर खाएं तो पूरी-पूरी पुष्टिकता मिलेगी दोस्तों बादाम अपने असीम स्वास्थे लावों के लिए जाना जाता है भिंगे बादाम स्वाधानुसार ही नहीं बलकि स्वास्थे की दृष्टि से भी कच्चे बादाम से बहुत बहतर होते हैं दोस्तों दर्मियाने कद के पेंड पर बादाम लगते हैं इस पेंड पर सफेद तथा गुलावी रंग के फूल लगते हैं अप्रेल में लगे फूल अगस्त में फल बन जाते हैं दोस इसकी अच्छी फसल होती है अफगनिस्तान तो जैसे बादाम का घर ही है दोस्तों फल का पून मालाकार तथा बारी कंगुरेदार होता है उपचार भी जान लेते हैं आज हम कि क्या क्या इससे उपचार होते हैं यानि कि फायदे होते हैं दोस्तों भींगे बादाम के फायद जैसे विटामिन E, जिंक, कैल्शियम, मैगनीशियम और उमेगा 3 फैटी एसीड से भरपूर होता है लेकिन इन सभी पोशक ततों को अवसोशित करने के लिए बादाम को खाने से पहले रात भर पानी में भिंगोना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि बादाम के भूरे रंग के छिलके में टनीन होता है जो पोशक ततों के अवशोशन को रोकता है एक बादाम को पानी में भिंगोने से छिलका आसानी से उतर जाता है और नट्स को पोशक ततों को रिहा करने की अनुमति देता है भींगा हुआ बादाम पाचन में भी मदद करता है यह लाइपेज नामक एंजाइम के विग्यपती करता है जो वशा के पाचन के लिए फायदे मंद होता है इसके अलवा भींगे हुए बादाम आपके स्वास्त के लिए कई अन्य और फायदे दे सकता है दोस्तों जैसे हाई बलड प्रेशर को नियंत्रित करता है ये बादाम बलड प्रेशर के लिए भी अच्छे होते हैं वैज्यानिकों ने पाया कि बादाम का सिवन करने से बलड में अलफाट टोको फेराल की मात्रा बढ़ जाती है जो किसी के भी रक्त चाप को बनाई रखने के लिए महत्वपूर होता है अध्यान से यह भी पता चला कि निवमित रूप से बादाम खाने से एक व्यक्ति का बलड प्रेशर नीचे लाया जा सकता है दोस्तों और यह 30 से 70 वर्ष की आयू के बीच के पुरुशों में विशेश रूप से प्रभावी होता है रात में पानी में भींगो कर सुबह छिलका उतार कर बादाम खाने से पढ़ने वाले बच्चों के लिए तो यह बहुत ही फायदेमन सिद्ध होगा दोस्तों बादाम खाना खाने के बाद शुगर और इंसुलीन का लेवर बढ़ने से रूपता है इससे डाइबिटीज से बचा जा सकता है तो फिर किस बात की देरी आप हर रोज सुबह भिंगे हुए बादाम खाकर अपने शरीर को पोशन तत्वों से भरपूर बना सकते हैं दोस्त करने में मदद करता है भींगा हुआ बादाम इंटि ऑक्सिडेंट का भी अच्छा श्रोथ है यह मुक्त कणों के नुकसान से बचा कर उम्र बढ़ाने की प्रक्रिया को रोकता है भींगे बादाम में विटामिन B17 और फोलिक एसीड कैंसर से लड़ने और जन्म दोश को द समस्या आज भारत में सबसे आम बेमारियों में से एक होती जा रही है उच्छे कोलेस्टरॉल हिरदय रोग और दिल की धमनियों में रुकावट सहीद कई प्रकार के रोगों का एक कारक है इस समस्या के लिए बादाम आपकी मदद कर सकता है बादाम शरीर में अच्छे कोल बादाम के अनुसार बादाम एक बहुत हीं शक्तिसाली एंटि ऑक्सिडेंट एजन्ट है जो एलडियल कोलेस्टरॉल के आक्सी करांग को रोकने में मदद करता है बादाम के ये गुण दिल को स्वस्थ रखने और पूरे हृदय प्रणाली को नुकसान और चाने में मदद करता है अगर आप दिल की बिमारी के किसी भी रूप से पीडित हैं तो स्वस्थ रहने के लिए अपने अहार में भींगे हुए बादाम को आप शामिल करें दोस्तों बादाम के फायदे अक्सर लोगों को लगता है कि बादाम के वल दिमाग को दुरुस्त रखने में कारगर है लेकिन बादाम में मौजूद मिनरल्स विटामीन डियेटरी फाइबर दिमाग को तरु ताजा रखने के साथ साथ शरीर की मेटाबलिजम में भी मदद कार होता है जो रोजाना बादाम का सिवन करना सिहत के लिए काफी फायदे मन्द होता है आज हम आ लेवल कंट्रोल रहता है इसके तेल की मालिश से छोटे बच्चों को बहुत लाब होता है दोस्तों खून में शुगर की मात्रा और इंसुलीन के स्टर को नियंतरित करने में ये काफी आहम भूमिका निभाता है नियमित रूप से इनका सेवन करने से डाइबिटिज जैसी ब बादाम बहुत फायदेमंद होता है इसमें फोलिक एसिड मौजूद होता है दोस्तों जिससे मां के गर्भ में पल रहे बच्चे का स्वास्त ठीक रहता है इससे बच्चा स्वस्त पैदा होता है दिमाग को दुरुष्ट रखने के लिए ये काफी लाफ दयाक होता है गर् जाना 5-7 बादाम का सेवन करना अच्छा होता है गर्मी को दिनों में बादाम की गीरी को रात में पानी में भींगो कर सुबह छिलका उतार कर खाना चाहिए ये ध्यान रखने वाली मुख्य बात होती है दोस्तों कि सर्दियों में आप छिलके के साथ खा सकते हैं बादाम को गर्मियों में आप बादाम को भींगो दे रात को और सुबह उसका छिलका उतार करके तब खाएं आपके लिए बेहदलाप कारी सावित होगा तो ये थी आज के हमारी जानकारी दोस्तों आप सभी के लिए अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्तो पू मस्कार दोस्तों